Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा, मैं आज आपको पढ़ाने के लिए जा रही हूँ class 12th की हिंदी की बुक आरोह भाग दो का अध्याय है शिरीष के फूल। लिखा है इसे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। ये जो शिरीष का फूल हमारे सामने प्रस्तुत किया जा रहा है, ये पाठ इस फूल के माध्यम से बताया गया है कि किस तरीके से ये फूल हर परिस्थिति को झेलते हुए कितने अच्छे तरीके से खिला रहता है। हर मौसम, हर परिस्थिति कितनी भी विकट आ जाए, कैसी भी हो जाए, और इस फूल के माध्यम से मनुष्य को भी ये प्रेरणा दी जा रही है कि वो भी इसी तरीके से हर परिस्थितियों का सामना करे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इस पाठ का प्रतिपाद्य क्या है। शिरीष के फूल शीर्षक निबंध कल्पलता से उद्धत है। तो हजारी प्रसाद जी की एक संग्रह है कल्पलता, उसमें से उद्धत है ये एक हमारे सामने निबंध विधा में लिखा गया है गद्य की शिरीष के फूल। इसमें लेखक ने आंधी, लू और गर्मी की प्रचंडता में भी अवधूत की तरह अविचलित होकर कोमल पुष्पों का सौंदर्य बिखेर रहे शिरीष के माध्यम से मनुष्य की अजेय जिजीविषा और तुमुल कोलाहल कलह के बीच धैर्यपूर्वक लोक के साथ चिंतारत कर्तव्यशील बने रहने के महान मानवीय मूल्य के रूप में स्थापित किया है। अब यहाँ क्या मतलब है, कुछ चीजों का मतलब साथ साथ समझाते चल रहे हैं। ये जो फूल है ये आंधी में, लू में, गर्मी में, गर्मी के मौसम में भी जब मौसम बहुत विकट होता है, फूल मुरझाने लगते हैं, उस मौसम में भी ये शिरीष का फूल एक सन्यासी के माध्यम में तपस्या करता रहता है। जैसे सन्यासी करता है ना, वहां कोई भी मौसम हो, कैसी भी परिस्थितियां हो, वो अपने अगर ध्यान में मग्न हो गया तो वैसे ही करता है। तो अवधूत का क्या मतलब हुआ, सन्यासी। सन्यासी की तरह वो ऐसे ही तपस्या हमेशा करता रहता है, बिल्कुल भी विचलित नहीं होता, चाहे जैसा हो, गर्मी हो, धूप हो, तो शिरीष का फूल हमेशा सन्यासी रहता है। तो ये और अपनी अपनी सुंदरता बिखेरता रहता है पूरी तरीके से। तो क्या बोला है, मनुष्य को भी अपनी अजेय जिजीविषा मतलब अपनी इच्छाओं को कंट्रोल में करने के लिए और अपनी कोमलता को बनाए रखना है। और कलह, कितना भी कलह हो, कुछ भी हो, कितनी भी परिस्थितियां खराब हो, उसमें भी अपने धैर्य को नहीं खोना है, हमेशा चिंतारत रहना है। अर्थात कोई भी कार्य करे सोच समझ के करना है। कर्तव्यशील बने रहने, कर्तव्यशील मतलब हमारा जो कर्तव्य है हमें वो करते रहना। ये नहीं कि माहौल खराब है तो हम अपने कर्तव्यों से पीछे हट जाएं। समाज के लिए, परिवार के लिए जो भी हमारे कर्तव्य हैं, हमें उन कर्तव्यों से कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए और इन मूल्यों को हमेशा स्थापित रखना चाहिए। मतलब जैसे शिरीष का फूल है, उससे हमें प्रेरणा लेने के लिए बोला गया है।
ऐसी भव भावधारा में बहते हुए उसे देह बल के ऊपर आत्मबल का महत्व सिद्ध करने वाली इतिहास विभूति गांधी जी की याद आती है तो गांधीवादी मूल्यों के अभाव की पीड़ा से वह कसमसा उठता है। अब क्या यहाँ पर बता रहे हैं लेखक? लेखक जो हैं बता रहे हैं कि जब ये सब चीजें देखते हैं तो किस तरीके से देह बल के ऊपर आत्मबल जो है स्थापित होता। मतलब अब देखिए इन्होंने कैसे माध्यम से, गांधी जी के वो बहुत अच्छे मतलब बोलते हैं ना फॉलोअर टाइप के थे। गांधी जी की देह देह बल क्या था, दुबले पतले से, लेकिन उनका आत्मबल बहुत स्ट्रॉन्ग था। इतने बड़े बड़े उन्होंने सब जो है आंदोलन किए, सब कुछ किया, तो उनके बल पे उन, उन्हें आत्मबल के जरिए तो किया, उनके शरीर का बल तो था ही नहीं। तो वही चीज उन्होंने बताया है कि आज वो जो गांधीवाद है वो हमें कहीं दिखता ही नहीं है। इसकी तकलीफ हजारी प्रसाद द्विवेदी को बहुत ज्यादा है। निबंध की शुरुआत में लेखक शिरीष पुष्प की कोमल सुंदरता का जाल बुनता है। जब पाठ शुरू करते हैं ना, तो जो कितना बढ़िया कोम शिरीष का फूल होता है, उसकी कोमलता सुंदरता जो होती है उसका बखान करते हैं वो। फिर उसे भेद कर उसके इतिहास में और फिर उसके जरिए मध्यकाल में सांस्कृतिक इतिहास में बैठता है। मतलब फिर पहले तो सुंदरता के बारे में बताएंगे वो पाठ में, फिर हमें क्या बताते हैं उसके इतिहास के बारे में कि कैसा रहा, कैसे आया, जो भी उन्होंने वो बताएंगे। फिर वो मध्यकाल की सांस्कृतिक इतिहास के बारे में आते हैं, मध्य समाज में इतिहास में जाएंगे और उसका जो सांस्कृतिक उपयोग रहा वो हमें बताएंगे। फिर तत्कालीन जीवन व सामंती वैभव विलास की सावधानी से उकेरते हुए उसका खोखलापन भी उजागर करता है। मतलब फिर उसके बाद में वो वर्तमान टाइम में आएंगे, मतलब प्रेजेंट टाइम में आएंगे। और वैभव विलास के लिए मतलब अब क्या है, उपभोग जो हो रहा है उस शिरीष के फूल का, वो लोगों की सुंदरता बढ़ाने के लिए हो रहा है, चीजों के लिए हो रहा है, उसके बारे में बताएंगे और किस तरीके से उसके मतलब को वो खोखला कर रहे हैं वर्तमान समाज में, ये चीज बताएंगे। वह अशोक के फूल के भूल जाने की तरह ही शिरीष को नजरअंदाज किए जाने की साहित्यिक घटना से आहत है। अर्थात अर्थात अशोक का फूल कोई जानता ही नहीं, पहले बहुत महत्व होता था अशोक के फूल के, अशोक के पेड़ पे भी फूल उगते, तो जैसे उसकी महत्ता को ठुकरा दिया गया उसी तरीके से शिरीष के फूल की महत्ता को भी आज के समय में ठुकराया जा रहा है। तो इससे भी वो बहुत ज्यादा आहत हैं कि भाई इतना अच्छा फूल फूल है तो क्यों उसकी महत्ता को ठुकराया जा रहा है। इसी में उसे सच्चे कवि का तत्व दर्शन भी होता है। मतलब अशोक के फूल की तरह ही शिरीष का फूल ठुकराया गया, तो उन्हें शिरीष के फूल से ही कवि ने कितनी कितनी जो रचनाएं करी हैं ये चीज भी वो यहाँ पर हमको बताएंगे। चलिए अब इस पाठ का सारांश शुरू करते हैं। सारांश क्या है?
उसका मानना है कि योगी की अनासक्त शून्यता और प्रेमी की सरस पूर्णता एक साथ उपलब्ध होना सत्य कवि होने की एकमात्र शर्त है। मतलब जो कवि होता है उस कवि में कैसा होना चाहिए, उसके अंदर एक योगी जैसी साधना करता है उसी तरीके से उसे अपनी कविता के लिए साधना करनी पड़ती है। और एक प्रेमी जिस तरीके से अपने प्यार के पीछे आसक्त रहता है, अपने प्यार के लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा उसको रहता है कि उसके अपने प्यार हमेशा साथ रहे, उसी तरीके से वो प्यार भी कवि के अंदर होना चाहिए। मतलब साधना और प्रेम भाव दोनों होना चाहिए, तभी एक सही कवि बन सकता है। ऐसे कवि की समस्त प्रकृति और मानवीय वैभव में रम कर भी चुकता नहीं और निरंतर आगे बढ़ते जाने की प्रेरणा देता है। और ऐसा कवि जो है वो कभी भी नीचे नहीं जाएगा, अर्थात उसकी कविताएं हमेशा जब उसके अंदर फीलिंग होंगी, साधना होगी अपनी कार्य के प्रति, तो कभी भी वो झुकेगा नहीं, वो हमेशा ऊपर की तरफ ही बढ़ता रहेगा। लेखक शिरीष के पेड़ों के समूह के बीच बैठकर लेख लिख रहा है। मतलब इस समय वो क्या कर रहे हैं, वो शिरीष का एक पेड़ों का एक समूह है, बहुत सारे शिरीष के पेड़ हैं, उनके बीच में वो बैठे हैं और लेख को लिख रहे हैं। जेठ की गर्मी से धरती जल रही है, ऐसे समय में शिरीष ऊपर से नीचे तक फूलों से लदा है। जेठ का मौसम है, मतलब बिल्कुल गर्मी, यानी मई जून, मई का जो महीना होता है उसमें जेठ का मौसम आता है, कितनी गर्मी होती है उस समय जो है ये शिरीष का पेड़ ऊपर से लेकर नीचे तक खूब फूलों से लदा हुआ है, चारों तरफ गर्मी है लेकिन वो फूलों से लदा है। कम ही फूल गर्मी में खिलते हैं। अमलतास केवल 15-20 दिन के लिए फूलता है। अब उन्होंने बताया कि गर्मी के मौसम में बहुत कम फूल खिलते हैं, जिनमें एक अमलतास है जो सिर्फ 15-20 दिन के लिए खिलता है। कबीर दास को इस तरह 10 दिन फूल खिलना पसंद नहीं था। अब वो कबीर दास को बताते हैं कि 10 दिन फूल खिले और खत्म हो जाए तो ऐसा फूल तो बेकार का है, उनको वो बिल्कुल पसंद नहीं था। शिरीष के फूल लंबे समय तक रहते हैं, वे बसंत में खिलते हैं तथा भादो माह तक फूलते हैं। मतलब देखिए बसंत में खिलते हैं, मतलब आप समझ लीजिए फरवरी एंड और मार्च से लेकर और भादो तक, यानी कि जुलाई अगस्त तक ये खिले रहते हैं। मतलब इनके जो समय होता है बहुत लंबा समय होता है। भीषण गर्मी और लू में यही शिरीष की तरह जीवन की अजेयता का मंत्र पढ़ाता है। और इतनी गर्मी में जो ये फूल खिला रहता है, ये क्या होता है, ये बताता है कि मनुष्य, हमने, मैंने इतनी विकट परिस्थितियों में जो है प्रकृति की में अजयता करी है, तो आपको भी ऐसे ही विपरीत परिस्थितियों को भी अजय करना है।
शिरीष के वृक्ष लंबे और छायादार होते हैं। पुराने रस मंगलजनक वृक्षों में शिरीषों को भी लगाया करते थे। तो अभी उन्होंने बताया शिरीष के पेड़ बहुत ही लंबे होते हैं और छायादार होते हैं और पुराने रस मंगलजनक वृक्षों में, यानी कि बहुत समय में पहले में जब बहुत ही सामूहिक कार्यक्रम होता था तो इन फूलों को, इनके पेड़ों को लगाया जाता था। वात्सायन कहते हैं कि बगीचे में घने छायादार वृक्षों में ही झूला लगाना चाहिए। अब वात्सायन जो है बहुत ही, उन्होंने बहुत ही बड़े-बड़े काव्यों की रचना करी, उन्होंने बोला कि छायादार पेड़ों के मध्य ही झूला लगाया जाता है। पुरानी कवि बबूल के पेड़ में झूला डालने के लिए कहते हैं, परंतु लेखक शिरीष को ही उपयुक्त मानते हैं। और बहुत पुराने कवि बोलेंगे तो बोलते हैं बबूल के पेड़ के बीच में झूला ले, लेकिन कवि हमारे हजारी प्रसाद द्विवेदी का मानना है कि शिरीष के पेड़ों के पास में ही झूला लगाना चाहिए। शिरीष की डालें कुछ कमजोर होती हैं, परंतु उस पर झूलने वालियों का वजन भी कम होता है। शिरीष के फूल को संस्कृत साहित्य में कोमल माना जाता है। तो अब इन्होंने बोला कि शिरीष के पेड़ की जो डालियां होती हैं वो कमजोर होती है, लेकिन ये भी कहते हैं कि शिरीष के पेड़ों पे जो झूला झूलेंगी, अर्थात जो स्त्रियां झूलेंगी, उनका वजन तो बहुत ही कम होता है। और शिरीष के फूल का जो वर्णन है वो संस्कृत साहित्य में बहुत ज्यादा किया गया है। कालिदास ने लिखा है कि शिरीष के फूल केवल भैरव के पैरों का दबाव सहन कर सकते हैं, यानी कि भैरव जो है ना वो इतने भारी होते हैं, मतलब आप मान लीजिए भैरव जी, उनके पैर, इतने भारी व्यक्ति का पैर का भार जो है वो शिरीष के फूल सहन कर सकते हैं। तो उनको बहुत बताया कि बहुत ही मजबूत फूल होते हैं, अर्थात उनमें मजबूती यहाँ पे नहीं बता रहे कि वो मसल नहीं सकते, कहने का मतलब है यहाँ पर कि उनकी जो प्रवृत्ति होती है वो बहुत मजबूत होती है। पक्षियों के पैरों का नहीं और पक्षी के पैर का नहीं सहन कर पाते। अब कारण क्या है यहाँ पर, अब देखिए, भैरव जो है वो दुष्टता के साथ उनको कुचलेंगे, लेकिन पक्षी कोमलता से नोचेंगे। मतलब उनके कहने का मतलब है आप जितनी कठिन परिस्थितियां उस फूल के सामने रख दीजिए वो कभी भी जो परेशान नहीं होगा, लेकिन अगर आपने कोमल मन से उसके सामने आ गए तो वो पिघल जाएगा। इसके आधार पर भी इसके फूलों को कोमल माना जाने लगा, पर इनके फूलों की मजबूती नहीं देखते हैं। वे तभी स्थान छोड़ते हैं जब उन्हें धकिया दिया जाता है। कहने का मतलब है जो शिरीष के फूल होते हैं वो कभी भी अपने आप टूटकर नीचे नहीं गिरेंगे जब तक उनको तोड़ा नहीं जाता। लेखक को उन नेताओं की याद आती है जो समय को नहीं पहचानते तथा धक्का देने पर भी पद को छोड़ते हैं। लेखक सोचता है कि पुरानी क्या यह अधिकार लिप्सा क्यों नहीं समय रहते सावधान हो जाती। वृद्धावस्था व मृत्यु से जगत के सत्य शिरीष के फूलों को ही समझना चाहिए कि झड़ना निश्चित है परंतु सुनता कोई नहीं है। तो कहने का मतलब यहाँ पर है, वो बताते हैं या शिरीष के फूल के माध्यम से वो बता रहे हैं कि जो नेता हैं वृद्ध हो गए लेकिन तब भी अपने पद पर बने रहते हैं, कार्य करते रहते हैं जब तक उनको धक्का देकर ना निकाला जाए। तो यहाँ पर इनके कहने का तात्पर्य ये है कि मृत्यु एक सत्य है, विस्थापन एक सत्य है, तो क्यों नहीं समय से अपने पद को छोड़ देते ताकि नई जनरेशन आ सके, वो आकर कार्य कर सके। आप वृद्ध हो चुके हैं किसी में, लेकिन तब भी आप कार्य करते चले जा रहे हैं। शिरीष के फूलों को भी समझना चाहिए कि झड़ना निश्चित है। वो इसी के बताते हैं कि शिरीष के फूलों को भी समझना चाहिए कि झड़ना, अब जब तक उनको तोड़ेंगे नहीं वो झड़ेंगे नहीं। तो वही चीज वो बोल रहे हैं कि शिरीष के फूलों को भी ये समझना चाहिए कि झड़ना जरूरी है, झड़ जाइए तभी तो नए आएंगे, परंतु सुनता कोई नहीं। मृत्यु का देवता निरंतर कोड़े चला रहा है, उसने उसमें कमजोर समाप्त हो जाते हैं, प्राण धारा व काल के बीच संघर्ष चल रहा है, हिलने डुलने वाले कुछ समय के लिए बच जाते हैं, झड़ते ही मृत्यु निश्चित है। तो उन्होंने बताया कि यहां पर आंधी तूफान आ रहा है, यमराज के कोड़े चल रहे हैं, तो जो कमजोर होंगे वो झड़ जाएंगे और उनकी जगह पे नए आए, और जो झड़ गए उनकी मृत्यु निश्चित है। तो यही उन्होंने बताया है कि आप अपने आप ही जगह छोड़ दीजिए, क्यों आप इसी का आंधी का तूफान का वेट करें कि जबरदस्ती आपको कोई धक्का दे। लेखक को शिरीष की तरह लगता है यह हर स्थिति में ठीक रहता है। भयंकर गर्मी में भी यह अपने लिए जीवन का रस ढूंढ लेता है। वह वनस्पति शास्त्री ने बताया कि यह वायुमंडल से अपना रस खींचता है, तभी तो भयंकर लू में ऐसे सुकुमार केसर उगा सका है। अवधूतों के मुंह से भी संसार की सबसे सरस रचनाएं निकलती हैं। तो उन्होंने बताया कि शिरीष का फूल जो है ना, इतनी बुरी परिस्थितियों में भी जो है टिका रहता है। तो वनस्पति शास्त्रियों का कहना है कि ये जो रस जो लेता है, जो अपनी ताकत लेता है, ये जो है वायुमंडल से लेता है। तो उन्होंने यही बताया कि इतनी कठोर परिस्थितियों में ये फूल उगता है और तभी तो उसमें से केसर बनता है, यानी कि बहुत ही अच्छी सुगंध आती है, सब आता है। तो उन्होंने इसी को सिमिलर कैसे किया, अवधूतों यानी सन्यासियों के मुंह से ही कठिन परिस्थितियों में ही सबसे सुंदर वचन और रचनाएं निकलती हैं। तो शिरीष के फूल को इन्होंने एक सन्यासी के माध्यम से हमारे सामने प्रस्तुत किया हुआ है। कबीर व कालिदास उसी श्रेणी के हैं, यानी कि उन्होंने भी बहुत ही मुश्किल परिस्थितियों में अपने काव्यों की रचना करी और बहुत ही प्रसिद्ध हुए। जो कवि अनासक्त नहीं रह सकता, जो फक्कड़ नहीं बन सकता, जिसने लेखा जोखा मिलता है, वह कवि नहीं है। कहने का मतलब जो मुश्किलों को नहीं झेल सकता, जो फक्कड़ यानी कि जिसकी जेब में कुछ भी नहीं, जो बिल्कुल भी ही वैराग्य लेकर नहीं कर सकता, वो कवि नहीं है। मतलब जिसके ऊपर मुसीबत नहीं पड़ी वो कवि नहीं बन सकता।
कट कर्नाट राज्य की प्रिया विजिका देवी ने ब्रह्मा, वाल्मीकि व व्यास को ही कवि माना। तो यहाँ पर किनको कवि माना गया है? सिर्फ ब्रह्मा, वाल्मीकि और व्यास को, क्योंकि इन लोगों ने बहुत ही मुश्किल परिस्थितियों में अपने जीवन को गुजारा। लेखक का मानना है कि जिसे कवि बनना है उसका फक्कड़ होना बहुत जरूरी है। फक्कड़ होना मतलब जेब में ज्यादा कुछ नहीं हो, जरूरत भर का हो, बस कार्य चल जाए। तो जब तक कवि ऐसा नहीं होगा, फक्कड़ व्यक्ति क्या होगा, वो मुसीबतों को झेलेगा। तो जब तक कवि परिस्थितियों को नहीं झेलेगा तब तक वो सही कवि नहीं बन सकता है। कालिदास अनासक्त योगी की तरह स्थिर प्रज्ञ विग्ध प्रेमी थे। मतलब कहने का मतलब कालिदास ने वो खुद एक प्रेमी थे, तभी तो उन्होंने इतनी बड़ी जो है महाकाव्य लिख दिया मेघदूत। मेघदूत में क्या था कि उसमें उन्होंने जो है प्रेमी प्रेमिका के वियोग का वर्णन किया था और मेघों के जरिए जो है संदेश को पहुंचाया था। तो उसमें इस पूरे महाकाव्य में वियोग ज्यादा था, जितना भी विस्तृत किया था सब वियोग पे था। तो अगर वो खुद इस वियोग को ना झेल रहे होते तो क्या वो इतना बड़ा महाकाव्य लिख सकते थे? तो इसलिए कालिदास भी ऐसे ही थे। उनका एक एक श्लोक मुग्ध करने वाला है। शकुंतला का वर्णन कालिदास ने किया। अब शाकुंतलम भी कालिदास ने लिखी, तो वो भी तो प्रेम के ऊपर ही थी भाई। प्रेम का संयोग, वियोग, श्रृंगार रस का सभी उसके अंदर बहुत ही अच्छा चित्रण था। तो ये कालिदास की ही महारतता थी। राजा दुष्यंत ने शकुंतला का चित्र बनाया, परंतु उन्हें हर बार उसमें कमी महसूस होती थी। काफी देर बाद उन्हें समझ आया कि शकुंतला के कानों में शिरीष का फूल लगाना भूल गए। अब जब कालिदास शकुंतला लिख रहे थे तो उनमें एक वर्णन था कि हर बार वो शकुंतला का चित्र बनाते थे मगर कुछ गड़बड़ हो जाती थी, हर बार हटा देते थे। लेकिन जब उन्होंने ध्यान से देखा तो शकुंतला ने क्या किया था, उसने अपने कान के ऊपर शिरीष का फूल लगाया था। बस वो शिरीष का फूल उस चित्र में लगाना भूल जाते थे, इसलिए शकुंतला का चित्र अधूरा रह जाता था। कालिदास सौंदर्य के बाहरी आवरण को भेद कर उनके भीतर पहुंचने में समर्थ थे। यानी कि सौंदर्य जो है, जो खूबसूरती है, वो सिर्फ बाहरी नहीं होती, भीतरी भी होती है। और ये चीज उन्होंने शकुंतला में बहुत ही अच्छे तरीके से जो है वर्णित किया भी है। वे सुख दुख दोनों के भाव रस खींच लिया करते हैं। ऐसी प्रकृति सुमित्रा नंदन पंत व रविंद्र रविन्द्रनाथ टैगोर में भी थी। मतलब चीजों को अंदर तक देखना परखना, ये सुमित्रा नंदन पंत की कविताओं में और रविन्द्रनाथ टैगोर जी की कविताओं में भी बहुत अच्छे से देखने को मिलती है। शिरीष पक्के अवधूत की तरह लेखक के मन के भावों की तरंगे उठा देता है। जैसे एक सन्यासी के प्रवचन मनुष्यों के मन में जो है वो भली भली मनसत जो है वो जगा देते हैं, उसी तरह शिरीष का फूल भी क्या करता है, वो कवियों के मन में जो है एक ऐसा भाव जगाते हैं जिससे ही बहुत ही विभिन्न कविताओं का निर्माण होता है।
वह आग उगलती धूप में भी सरस बना रहता है। कौन? शिरीष का फूल। अब बताइए, जेठ के महीने में अगर कोई फूल इतना बढ़िया खिला रहे तो बताइए आग उलगती एकदम उगल रही है मौसम प्रकृति, और वो एकदम कोमल बना हुआ है। आज देश में मारकाट, आगजनी, पक्षपात आदि का बवंडर है। ऐसे में क्या स्थिर रहा जा सकता है? शिरीष रह सकता है। तो उन्होंने बताया कि हर जगह कुछ ना कुछ मट है। आप भ्रष्टाचार ले लो, मारकाट ले लो, कुछ भी ले लो, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बना। ऐसे में कोई व्यक्ति स्थिर रह सकता है, लेकिन शिरीष रहेगा। शिरीष क्या कैसे रहता है? वो इतनी विकट परिस्थितियों में रह सकता है, तो हम क्यों नहीं रह सकते? गांधी जी भी रह सके थे। अब गांधी जी किस समय थे? जब आजादी का युद्ध की लड़ाई चल रही थी। अब उस समय बताइए, हर जगह मारकाट, क्रांति, ये वो सब कुछ हो रहा था, अंग्रेजों के अत्याचार, लेकिन तब भी वो सौम्य बनकर चलते रहे थे। जब वे वायुमंडल से रस खींचकर कोमल व कठोर बने, लेखक जब शिरीष की ओर देखता है तो हूक उठती है, हाय वह अवधूत आज कहाँ है। तो कहने का मतलब है वो जो शिरीष का फूल है वो प्रकृति से सारे रस ले रहा है। उसी तरह गांधी जी ने भी आसपास से हमेशा अच्छी चीजों को ग्रहण करके अपने आप को शांत रखा। लेकिन अब आखिरी लाइनों में जो है लेखक क्या कहते हैं, आज वो शिरीष का फूल कहाँ है? आज हमें बहुत ही कम ये फूल देखने को मिलता है, झड़ चुका है। तो ये पाठ का सारांश हमने यहीं पर खत्म किया। आपने समझा होगा कि शिरीष के फूल के माध्यम से हमें लेखक कितनी सारी चीजों को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें उसी की तरह कठोर और कोमल दोनों ही बने रहना है, चाहे जितनी भी विपरीत परिस्थितियां क्यों ना। तो इस पाठ के सार को हमने खत्म किया। इसके अलावा आपको और भी बहुत सारा जो है पढ़ना होता है, और भी सब्जेक्ट का पढ़ना होता है, या हिंदी में ही बहुत सारा आपको चैप्टर्स जो है सर्च करने हैं, तो उसके लिए आपको करना सिर्फ है इतना है कि आपको हमारी वेबसाइट magnetsbrain डॉट कॉम पे जाना है। वहां जाएंगे तो वहां आपके सामने पे सबसे पहले सारी क्लासेस आ जाएंगी। तो आप जिस भी क्लास में आप हैं उससे रिलेटेड आपको डाउट है, आप वो क्लास पे क्लिक करेंगे। क्लास पे क्लिक करते ही उस क्लास के सारे सब्जेक्ट्स आपके सामने आ जाएंगे। जिस भी सब्जेक्ट में आपको डाउट हो रहा है आप क्लिक करिए। क्लिक करते ही उस सब्जेक्ट की सारी बुक, सारे चैप्टर्स आपके सामने आएंगे। तो जो भी आपको पढ़ना है उस चैप्टर को क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपके सामने में उस चैप्टर से रिलेटेड सारे टॉपिक आएंगे। टॉपिक क्लिक करिए और अपने वीडियो को देखिए, अपने सारे डाउट्स क्लियर करिए। लेकिन हाँ, साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। Thank you for watching, bye bye.